क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, फ्रॉम अ गिवन टेम्परेचर, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन में लगा दूंगा। From a given temperature C degrees on a centigrade thermometer are equal to degrees on a Fahrenheit thermometer. The following table gives a series corresponding values of F and C. ठीक है, draw a graph to show the Fahrenheit reading corresponding to a given centigrade. ठीक है जी, मैं समझ गया क्वेश्चन को। ठीक है, क्या करना है सबसे पहले देखिए, ये है आपका एक डब्बा, ठीक है, जो क्वेश्चन में दिया हुआ है आपको। ये है आपका सी, ये है आपका एफ, फिर ऐसे है, फिर ऐसे है। ठीक है, कितना है, ज़ीरो, पाँच, दस, पंद्रह, पच्चीस, चालीस। ठीक है ना, यही है बच्चों, हाँ जी यही है sir. Three two four one five zero five nine seven seven one zero four. ठीक है, ये हो गया हमारा। थोड़ा ठीक से नहीं बना लास्ट वाला, चालीस और वन ज़ीरो फोर वाला ठीक कर देते हैं, चालीस और वन ज़ीरो फोर वाला। वैसे आपको साइड में दिख ही रहा होगा मैंने जो लगाया है। ठीक है, फोर्टी वन ज़ीरो फोर। देखिए बच्चों, ग्राफ बनाना है, सारे प्लस के नंबर है तो हम ये वाला ग्राफ बनाएंगे। जब सारे प्लस के नंबर होते हैं तो हम ये वाला बनाते हैं। ठीक है, चलिए ये मेरा लास्ट क्वेश्चन है। फाइनली ये चैप्टर हमारा होने वाला है कंप्लीट। देखिए बच्चों, यहाँ पे मैं सी लूँ मतलब सेल्सियस लूँ, यहाँ पे फ़ारेनहाइट लूँ, या यहाँ पे लूँ सेल्सियस। देखो यहाँ पे लेंगे वो, यहाँ पे हमेशा वो लेने की कोशिश करनी है जो ईजी है। हमें यहाँ पे हम लेंगे सेल्सियस, वो ईजी है। देखो आप सब में देखो जीरो पाँच दस पंद्रह ना, आप इजीली ले लो जीरो पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस पाँच पंद्रह बीस पच्चीस तीस पैंतीस चालीस, फोर्टी तक ले लो, फाइव फाइव का गैप रख दो। अगर आप एफ लोगे यहाँ पे एफ, तो क्या गैप रखोगे, खुद सोच के देखो, थर्टी टू फोर्टी वन कोई गैप ही नहीं है, कैसे बनाओगे, मतलब एज इट इज़ बनना चाहिए ना। यहाँ पे हमें, हमें हमेशा वो लेने जो आसान होते हैं, जो बहुत ईजिली हम ले पाते हैं। ठीक है, वो ट्राई करना है, उसमें अच्छा ग्राफ बनता है। आप चाहो तो यहाँ पे फ़ारेनहाइट यहाँ पे ले लोगे ना और यहाँ पे सेल्सियस ले लोगे तो ग्राफ गलत नहीं होगा, कोई गलत नहीं बोल सकता, लेकिन भाई अच्छा नहीं लगेगा, अच्छा वाला ऐसे ही लगेगा हमारा। ठीक है, चलिए क्या करेंगे देखिए, अब हमें बनाना है ये ग्राफ। ठीक है, तो चलिए मैंने बोला यहाँ पे पाँच, यहाँ बोला मैंने दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। सर पच्चीस के बाद तो चालीस है, तो हम क्या करें, हमें तो अपना गैप बराबर रखना है ना, तीस, पैंतीस, चालीस, हमें भाई गैप सेम रखना है। यहाँ पे भी गैप सेम होना चाहिए, तो यहाँ पे क्या डालूं, यहाँ पे डालते हैं हम तीस, क्योंकि थर्टी टू से तो स्टार्ट ही हो रहा है, चालीस, thirty, thirty five, forty, forty five, उसके बाद फिफ्टी, फिफ्टी फाइव, वो भी कर सकते हो, लेकिन उसमें बहुत बड़ा हो जाएगा, बहुत लंबा हो जाएगा। ऐसे कर लो, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, तो इसमें इतना बड़ा हो गया है ना, नब्बे हो गया, सौ, एक सौ दस, ठीक है जी, ऐसे हमने बना दिया। चलो सही है। चलिए थोड़ा मेरा आगे पीछे आपको ध्यान देना है, सबके बीच में गैप सेम होना चाहिए, मतलब दिखने में भी लगना चाहिए और होना भी चाहिए एक्चुअल में। जैसे यहाँ पे सबके बीच में पाँच पचास का गैप है, मगर सेम दिखने, देखो ये ज़्यादा लग रहा है, ये कम है, क्योंकि मैं रफली बना रहा हूँ। यहाँ पर भी देखो सबके बीच में दस दस का गैप है, मगर किसी देखो इसके अस्सी और सत्तर के बीच में लग रहा है कि कोई गैप ही नहीं है, ठीक है, यहाँ पे लग रहा है गैप है, लेकिन जब आप इसको ग्राफ पेपर पर बनाओगे तो आपका ठीक ठाक बन जाएगा, बिल्कुल एग्जैक्ट बनेगा आपका, ठीक है। अभी क्या करना है इसमें, जीरो पे कितना है, जीरो पे थर्टी टू है, तो पहले यहाँ पे लिख देते हैं, पता तो होना चाहिए ना हमें क्या करा है। ये क्या हमारा एफ, बस मैं एफ बना दे रहा हूँ, आप समझ जाना एफ और क्या है, ठीक है। चलिए जीरो पे कितना है, थर्टी टू, जीरो पे तीस यहाँ पर है, तो सिखाया था बच्चों तीस और चालीस के बीच में दस लाइन होती हैं, एक दो तीन चार, ये मोटी वाली पाँच छः सात आठ नौ दस ऐसे, तो हमें कौन सा थर्टी टू है, तो पहली लाइन को छोड़कर दूसरी लाइन पे, तो मान लो दूसरी लाइन अंदाजे से मेरी ये दी, ये हो गया। फिर है पाँच पे चालीस, पाँच पे चालीस मतलब चालीस और पचास के बीच में दस लाइन है, तो पहली लाइन पे लगाएंगे, ये हो गई पहली लाइन। दस पे पचास, दस पे पचास बिल्कुल पचास के सामने, पंद्रह पे फिफ्टी नाइन, तो साठ से बिल्कुल एक नीचे, बिल्कुल एक नीचे होता है फिफ्टी नाइन। अच्छा उसके बाद है पच्चीस, पच्चीस पे कितना है, पच्चीस पे है सेवेंटी सेवन, पच्चीस पे सेवेंटी सेवन, सत्तर और अस्सी के बीच में दस लाइन है, तो आप सातवीं लाइन पे लगाएंगे, सत्तर से काउंट करेंगे, सातवीं लाइन मान लो अंदाजे से ये हो गई। उसके बाद हमारा कितना है बच्चों, चालीस पे कितना है वन जीरो फोर, तो हंड्रेड हो गया। हंड्रेड के ऊपर चौथी लाइन, हंड्रेड और हंड्रेड टेन के बीच में दस लाइन है, काउंट करेंगे फर्स्ट सेकंड थर्ड, और ये हो गई मेरी अंदाजे से फोर्थ लाइन, ठीक है। लाइन को ज्वाइन कर देंगे, कैसे, यहाँ से होएगा ज्वाइन, ऐसे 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 ऐसे, वाह बन गई जी लाइन बन गई, एकदम स्ट्रेट बनेगी आपकी। देखो यहाँ पे या तो इसको यहाँ पे यहाँ से ज्वाइन करते हैं, मगर अगर मान लो ऐसे बन रहा होता तो इसको बिल्कुल एज it is खींच के लाते हैं, मगर ये ऐसे बन रहा है इसको ऐसे लेकर आए, ठीक है। अब क्योंकि, क्योंकि ये मीट हो गया, इस पे वाई एक्सिस पे मीट हो गया, ठीक है, ये जो वाई एक्सिस है तो इसको आगे नहीं खींचेंगे, ठीक है। अच्छा अभी क्या करेंगे सर, क्वेश्चन में इसने क्या बोला है, क्वेश्चन देखिए, ठीक है, इसने बोला है कि आ, हाँ जी, इसने बोला है हमें, अगर जो क्वेश्चन आप देखेंगे यहाँ पे जो मैंने पिक्चर लगा रखी है, draw a graph to show the Fahrenheit reading corresponding to a given centigrade. अच्छा जी, 35 degree temperature and find the Fahrenheit readings corresponding to 35 degree Celsius. 35 degree कहाँ है ये रहा, इसके कॉरेस्पॉन्डिंग, कॉरेस्पॉन्डिंग का मतलब है ये कौन से ऐसे वाला, मतलब कि कौन से 35 डिग्री सेल्सियस में कितना फ़ारेनहाइट होगा। तो आप ध्यान, अगर आप ध्यान देंगे बच्चों, बिल्कुल थोड़ा ध्यान दीजिए यहाँ पे, तो आपको क्या करना है, मेरा देखो यहाँ पे मेरा रफली मैंने बनाया है तो मेरा इतना अच्छे से नहीं आएगा, मगर अगर आप अपने ग्राफ में देखोगे, जो ग्राफ आपने बनाया हुआ है, ठीक है, कहाँ गया ग्राफ, हाँ हाँ जी, अगर आप अपने ग्राफ में देखोगे ना बच्चों, तो ग्राफ में क्या होगा, 35 पे जब आप जाओगे और बिल्कुल इसके कॉरस्पॉन्डिंग का मतलब होता है जैसे ऐसे dot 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 dot, ये ऐसे ये वाला पॉइंट, फिर यहाँ पे आएंगे, जब आप यहाँ पर आएंगे ना तो dot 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 dot, ये बिल्कुल यहाँ पर आएगा। ये हो गया हमारा 95 डिग्री सेल्सियस फ़ारेनहाइट, कितना हो गया 95। तो यहाँ पे मैं ऐसे आंसर यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ, जैसे मान लो कि मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो यहाँ पे हम बना देंगे, यहाँ पे था, यहाँ पे था नहीं, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, आ, हम चाहें तो इसमें ऐड कर सकते हैं, ये जो हमने ये बनाया ना, ये इसी में हम ऐड कर सकते हैं, या अलग से भी आप दिखा सकते हो। थर्टी फाइव डिग्री में कितना है, थर्टी फाइव डिग्री इसमें हो गया हमारा नाइन्टी फाइव डिग्री फ़ारेनहाइट, ये हमारा ऐसे हो गया, ठीक है। ये हम यहाँ पे सोल्यूशन आप लिख दो, कुछ भी लिख दो यहाँ पे, या इसमें ऐड कर दो, पच्चीस है, पच्चीस के बाद आप तीस ले लो, फिर थर्टी फाइव ले लो, थर्टी फाइव में दिखा दो ऐसे, ठीक है, या ऐसे दिखा दो, या अलग से बना दो। फॉर एग्जाम्पल आप अलग से बना सकते हैं ऐसे, जैसे मान लो मैं यहाँ पे बना देता हूँ एक छोटा सा अलग से, ये मैंने छोटा सा अलग से बना दिया, कोई गलत नहीं करेगा, कैसे भी कर दो, आपकी मर्जी है। थर्टी फाइव में कितना है बच्चों, थर्टी फाइव में हमारा नाइन्टी फाइव, ऐसे आप बना सकते हो, ठीक है। अच्छा अगला क्या है, अगले में इसने हमसे पूछा है, बताइए कहाँ गया मेरा क्वेश्चन, 86 डिग्री फ़ारेनहाइट में, 86 डिग्री फ़ारेनहाइट में कितना होगा मैं बताना 86 में। तो 86 किधर है बच्चों, 80 और 90 के बीच में होगा, तो 80 और 90 के बीच में 10 लाइन होती हैं, तो हमें 80 और 90 के बीच में ना, तो 80 से स्टार्ट करके छठी नंबर, छठी लाइन पे जाना है, तो one two three four five six, मान लो ये छः हो गई, तो ऐसे ऐसे जाएंगे तो ये कहीं पॉइंट मिलेगा आपका, तो ये पॉइंट आपका कितना होगा, जब नीचे लेकर आओगे ना ऐसे नीचे नीचे तो होगा थर्टी, तो क्या होगा thirty. So eighty six degree Fahrenheit कितना हो गया, थर्टी डिग्री सेल्सियस। तो आप लिख सकते हो थर्टी, यहाँ पे लिख सकते हो एट्टी सिक्स, ऐसे आप ये बना दोगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर आपका हो गया टेन कंप्लीट, और इसी के साथ मेरा चैप्टर नंबर सिक्सटीन कंप्लीट हो गया। उन सभी मेरे स्टूडेंट्स को दिल से thank you जिन्होंने मुझे मोटिवेट किया और मुझसे रिक्वेस्ट करी इस एक्सरसाइज, इस चैप्टर को कंप्लीट कराने के लिए, और मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मैंने बहुत जल्दी ये चैप्टर कंप्लीट करा दिया है।